हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है the exam tak पे। दोस्तों, आज से हम लोग स्पीडी पब्लिकेशन के बिहार SSC इंटर लेवल स्तरीय प्रतियोगी परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन को आज से हम लोग वीडियो में स्टार्ट करेंगे। आज से जो है सेट कवर कराया जाएगा, जो कि जीके का प्रश्न रहेगा सामान्य अध्ययन के। तो आप लोग जो है आज से मेरे चैनल पर जुड़ जाएं। यह जो है पैंसठ सौ प्लस वस्तुनिष्ठ प्रश्न इसमें है, सभी को हम लोग जो है वीडियो के माध्यम से कवर कराएंगे। इसमें सबसे पहले हम लोग भारत के पड़ोसी देश के बारे में जानेंगे, उसके बाद जो है भारत एवं विश्व के इतिहास, फिर भारत एवं विश्व के भूगोल और भारतीय राज्य व्यवस्था, भारतीय अर्थशास्त्र, सामान्य विज्ञान, ये सभी जो है वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। तो आप लोग जो है मेरे चैनल से जुड़ जाएं। तो चलिए फ्रेंड, आज से हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा फ्रेंड आज का पहला सवाल। आज का पहला सवाल है कि सर्वप्रथम भारत को इंडिया कहकर किसने संबोधित किया। सर्वप्रथम भारत को इंडिया जो है इसे कहकर यूनानियों के द्वारा संबोधित किया गया था। यूनानियों के द्वारा जो है वो सर्वप्रथम इंडिया को, भारत को जो है इंडिया कहकर संबोधित किया गया था। तो यूनानी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो कि भारतीय उपमहाद्वीप में कौन सम्मिलित नहीं है, यानी भारतीय उपमहाद्वीप में कौन सम्मिलित नहीं है। भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित की बात करें तो भूटान, नेपाल, पाकिस्तान, ये सभी जो है भारतीय महाद्वीप में उपमहाद्वीप में सम्मिलित है, लेकिन श्रीलंका जो है वो भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित नहीं है। तो यहाँ पे नहीं पूछा है तो इसका right answer option number D Sri Lanka हो जाएगा। यह जो है भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित नहीं है। अगला प्रश्न है कि उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा भारत के कितने राज्यों से स्पर्श करती है। उत्तर प्रदेश की राज्य सीमा की बात करें तो यह जो है भारतीय राज्यों के टोटल आठ राज्य से जो है वो सीमा कवर करती है। तो आठ राज्य इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड, मैं जितने भी इस वीडियो में क्वेश्चन कराऊंगा वो सभी जो है इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जो है वीडियो में शुरू से अंत तक जरूर बने रहिएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की जल क्षेत्र सीमा कहाँ तक फैली है। भारत की जल सीमा क्षेत्र की बात करें तो यह जो है जल सीमा क्षेत्र वो बारह समुद्री मील तक फैली है, यानी बारह समुद्री मील, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे पूर्वी बिंदु कौन सी है। भारत की सबसे पूर्वी बिंदु की बात करें तो भारत के जो सबसे पूर्वी बिंदु है वो किबिथू है। किबिथू ये जो है अरुणाचल प्रदेश में है, तो किबिथू इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के भारत के मुख्य बिंदु का अधिकांश विस्तार है। भारत के मुख्य बिंदु का अधिका अक्षांशीय विस्तार, सॉरी यहाँ पे अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो अक्षांशीय विस्तार जो है वो आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश।
अगला प्रश्न है कि भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? सबसे कम वर्षा यहाँ पे पूछा है, ना कि सबसे अधिक। सबसे कम बोले तो सबसे कम जो है वो लद्दाख में होती है, तो लद्दाख इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की देशांतरीय स्थिति क्या है? भारत की देशांतरीय स्थिति की बात करें तो भारत का जो देशांतरीय स्थिति है वो अड़सठ डिग्री साठ मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक है। तो ऑप्शन नंबर बी अड़सठ डिग्री सात सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत का संलग्न क्षेत्र सीमा जो है कहाँ तक फैली है? भारत का संलग्न क्षेत्र सीमा की बात करें तो यह जो है वो चौबीस चौबीस समुद्री मील तक फैली है, तो चौबीस समुद्री मील इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत का औसत समुद्र तल का मापक किस तट से किया गया है? इसका मापन जो है, इसका मापन वो चेन्नई के तट से किया गया है, तो चेन्नई इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से जो है भारत की औसत समुद्री तल का मापन किया गया है, तो चेन्नई इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित राज्य कौन सा है? राज्य तो पूछता है लेकिन यहाँ पे केंद्र शासित राज्य पूछा है, तो केंद्र शासित राज्य की बात करें तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा केंद्र शासित राज्य जो है वो जम्मू कश्मीर है, तो जम्मू कश्मीर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत का अन्य आर्थिक क्षेत्र कहाँ तक है? अनन्य आर्थिक क्षेत्र की बात करें तो भारत का अनन्य आर्थिक क्षेत्र जो है यह 200 समुद्री मील तक फैला है, तो 200 समुद्री मील इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे पश्चिमी बिंदु कौन सी है? भारत की सबसे पश्चिमी बिंदु की बात करें, पूर्वी बिंदु किबुथू है और पश्चिमी बिंदु की बात करें तो पश्चिमी बिंदु जो है वो गुहार मोती है, तो गुहार मोती इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर फोर्टीन कि भारत के कितने राज्य अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा को स्पर्श करती है? भारत के कितने राज्य अंतर्राष्ट्रीय स्थलीय सीमा को स्पर्श करती है? इसका राइट आंसर जो है, इसका right answer option number C सोलह हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? भारत का कुल क्षेत्रफल की बात करें तो भारत का जो टोटल क्षेत्रफल है वो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, तो ऑप्शन नंबर बी बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित राज्य कौन सा है? सबसे छोटा केंद्र शासित राज्य जो कि क्षेत्रफल में वो लक्षद्वीप है, तो ऑप्शन नंबर सी लक्षद्वीप इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि रत्नाकर किस महासागर का उपनाम है? रत्नाकर की बात करें तो रत्नाकर जो है वो आर्कटिक महासागर का नाम है, तो आर्कटिक महासागर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सी है? मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु की बात करें तो ये कन्याकुमारी है, कन्याकुमारी जो कि मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु है। अगला प्रश्न है कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? कर्क रेखा की बात करें तो कर्क रेखा जो है भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, तो आठ राज्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कर्क रेखा भारत के किस राज्य से नहीं गुजरती है? किस राज्य से नहीं गुजरती है?
गुजरने की बात करें तो यह जो है भारत के टोटल आठ राज्य से गुजरती है और नहीं जो है इसमें राइट आंसर वो मणिपुर हो जाएगा। त्रिपुरा से गुजरती है, गुजरात से गुजरती है और मिजोरम से गुजरती है, लेकिन मणिपुर से जो है वो नहीं गुजरती है। टोटल जो है आठ राज्यों से गुजरती है। अगला प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा जो कि हिंदी है। हिंदी जो कि भारत में बोली जाने वाली सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा है। अगला प्रश्न है कि विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का कौन सा स्थान है? भारत का स्थान की बात करें विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से तो यह जो है सातवां है, सातवां इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की दक्षिणतम बिंदु भूमध्य रेखा से कितनी दूर पर स्थित है? भारत की दक्षिण बिंदु जो है वो भूमध्य रेखा से जो कि आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूरी पर स्थित है, तो आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे बड़ी जल जनजाति कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी जनजाति की बात करें तो भारत की जो सबसे बड़ी जनजाति है वो भील है, भील इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? हिमालय की बात करें तो हिमालय जो है वो बलित पर्वत है, तो बलित इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बलित पर्वत। अगला प्रश्न है कि बिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर रेखा कहाँ से होकर गुजरती है? बिरासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर रेखा की बात करें तो यह जो है भारत के भारत के जो है वो नैनी से होकर गुजरती है, तो नैनी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत को सर्वप्रथम हिंदुस्तान किसने कहा था? भारत को सर्वप्रथम हिंदुस्तान की बात करें तो यह ईरानियों के द्वारा कहा गया था। ईरानियों के द्वारा जो है वो भारत को सर्वप्रथम हिंदुस्तान कहकर पुकारा गया था, तो ईरानिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत का मानक समय कुल कितनी राज्यों से होकर गुजरती है? यह जो है टोटल टोटल जो है ये पांच राज्यों से होकर गुजरती है, जो कि साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है। अगला प्रश्न है कि एक समुद्री मील बराबर होता है। एक समुद्री मील की बात करें तो एक समुद्री मील बराबर जो होता है वो one point eight five four sorry one point eight five two kilometre होता है, तो option number C one point eight five two kilometre इसका राइट आंसर हो जाएगा। लगभग जो है साढ़े अठारह सौ मीटर होता है, साढ़े अठारह सौ मीटर यानी one point eight five two kilometre. अगला प्रश्न है कि भारत की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? भारत की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई की बात करें तो कुल जो है वो पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर जो है भारत की कुल स्थलीय सीमा की लंबाई हो जाएगी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर थर्टी वन कि भारत का सर्वाधिक वनारक्षित राज्य कौन सा है? सबसे अधिक वनारक्षित राज्य की बात करें तो सबसे अधिक वनारक्षित राज्य जो है वो मध्य प्रदेश है। यहाँ जो है सबसे अधिक वन पाया जाता है। मध्य प्रदेश सर्वाधिक वनारक्षित वाला राज्य है।
अगला प्रश्न है कि इंदिरा पॉइंट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इंदिरा पॉइंट की बात करें, इंदिरा पॉइंट को जो है अन्य पिगमिलियन पॉइंट या फिर पार्सन पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पिगमिलियन पॉइंट एवं पार्सन पॉइंट। अगला प्रश्न है कि भारत के कुल कितने राज्य स्थल रुद्ध राज्य हैं? स्थल रुद्ध राज्य की बात करें जो कि लैंडलॉक स्टेट हो जाएगा, तो भारत में जो है कुल लैंडलॉक स्टेट इसकी संख्या की बात करें तो टोटल जो है वो बीस है। टोटल बीस जो है वो स्थल रुद्ध राज्य हैं। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है कि अगला प्रश्न है द्वीपों सहित भारत की कुल समुद्र तटीय रेखा की लंबाई कितनी है? द्वीपों सहित भारत की कुल समुद्री तटीय रेखा की लंबाई की बात करें तो द्वीपों सहित जो है वो पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा पचहत्तर सौ सोलह पॉइंट सिक्स किलोमीटर। अगला प्रश्न है कि साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो यह जो है भारत के टोटल हमने इससे पहले भी करा दिया है, जो कि ये पांच राज्यों से होकर गुजरती है। अगला प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से सब, सबसे छोटा देश विश्व में जो कि वेटिकन सिटी है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा वेटिकन सिटी। अगला प्रश्न है कि साढ़े बेरासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा भारत के किस राज्य से होकर नहीं गुजरती है? साढ़े बेरासी डिग्री देशांतर रेखा जो है वो भारत के किस राज्य से होकर नहीं गुजरती? यह जो है टोटल पांच राज्यों से होकर गुजरती है और यह जो है तमिलनाडु राज्य से होकर नहीं गुजरती है। मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश ये सभी से जो है गुजरती है। अगला प्रश्न है कि विश्व के कुल क्षेत्रफल का भारत में कुल कितना भूभाग है? विश्व के क्षेत्रफल की बात करें तो विश्व का जो टोटल क्षेत्रफल है उसमें भारत का हिस्सा जो है वो two point four two percent है, यानी क्षेत्रफल में भारत का जो परसेंटेज है two point four two percent. अगला प्रश्न है कि केंद्र शासित राज्य पुडुचेरी की सीमा एवं क्षेत्र कितने राज्यों से कितने राज्यों में फैली है? केंद्र शासित राज्य पुडुचेरी की सीमा की बात करें तो यह जो है क्षेत्र में आ, कितने राज्य से लगती है? तो यह जो है तीन राज्यों तक फैली है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के कितने राज्य जो है हिमालय पर्वत को स्पर्श करती है? भारत के टोटल जो है वो दस राज्य जो कि हिमालय पर्वत को स्पर्श करती है, तो दस इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब हम लोग अगले सेट में चलते हैं। अगला प्रश्न है कि काला पानी विवाद किससे संबंधित है? काला पानी विवाद की बात करें तो काला पानी विवाद जो है वो भारत और नेपाल से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भारत और नेपाल। अगला प्रश्न है कि भारत के कुल कितने राज्य जो है वो पड़ोसी देशों की सीमा से लगती है? पड़ोसी देशों की सीमा से भारत का लगने वाला राज्य जो कि टोटल सोलह राज्य हैं, तो सोलह इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में राज्यों की संख्या कुल कितनी है? टोटल भारत में राज्यों की संख्या जो है वो सात अट्ठाईस है, तो अट्ठाईस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मैगिनोट रेखा किन दो देशों के बीच हुए? मैगिनोट रेखा की बात करें तो मैगिनोट रेखा जो है वो जर्मनी और फ्रांस के बीच है, तो जर्मनी और फ्रांस जो कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच कि सरक्रिक विवाद किससे संबंधित है? सरक्रिक विवाद की बात करें तो सरक्रिक विवाद जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच है, तो भारत और पाकिस्तान यह जो दोनों देशों के बीच जो है सरक्रिक विवाद है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, भारत और पाकिस्तान। अगला प्रश्न है कि भारत एवं बांग्लादेश के बीच की सीमा रेखा को किस नाम से जाना जाता है? भारत और बांग्लादेश के बीच सीमा रेखा की बात करें तो भारत और बांग्लादेश के बीच जो सीमा रेखा है वो शून्य रेखा के नाम से जाना जाता है, तो शून्य रेखा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पाक अधिकृत कश्मीर यानी पीओके की राजधानी कौन है? पीओके की राजधानी की बात करें तो पाक अधिकृत कश्मीर की राजधानी जो है वो मुजफ्फराबाद है, मुजफ्फराबाद इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ है? भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है वो बांग्लादेश के साथ है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बांग्लादेश। अगला प्रश्न है कि सिलोन किस देश की प्राचीन नाम है? सिलोन की बात करें तो सिलोन जो है सिलोन यह जो है श्रीलंका का प्राचीन नाम है, तो श्रीलंका इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अड़तीसवीं समानांतर रेखा किन दो देशों के बीच सीमा रेखा का निर्धारण करती है? अड़तालीस अड़तीसवीं समानांतर रेखा जो है अड़तल यहाँ पे अड़तीसवीं समानांतर रेखा जो है वो किन दो देशों के बीच लगती है? तो यह जो है किन किन देशों के बीच है? यह जो है उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया के बीच है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया। अगला प्रश्न है कि भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर जो कि केटू है वो हिमालय के किस श्रेणी में स्थित है? भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर जो कि केटू है यह जो है हिमालय के किस श्रेणी में स्थित है? तो इसका राइट आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर ए काराकोरम हो जाएगा, काराकोरम में जो चोटियाँ है इसकी वो स्थित है। अगला प्रश्न है कि माउंट एवरेस्ट किन देशों में स्थित है? माउंट एवरेस्ट की बात करें तो माउंट एवरेस्ट जो है वो नेपाल में स्थित है, तो नेपाल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि फरक्का विवाद किन दो देशों के बीच है? फरक्का विवाद की बात करें तो फरक्का विवाद जो है वो भारत और बांग्लादेश के बीच है, तो भारत और बांग्लादेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत श्रीलंका के बीच कौन सी जल संधि है? भारत और श्रीलंका के बीच की बात करें तो यह जो है पाक जल डमरू मध्य है, तो पाक जल डमरू इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं लगती है? बांग्लादेश से नहीं लगने वाली सीमा की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश जो है वो बांग्लादेश की सीमा के साथ नहीं साझा करती है। असम, मेघालय और पश्चिम बंगाल ये सभी जो है बांग्लादेश के साथ सीमा लगती है। अगला प्रश्न है और तीन ओर से कौन लगती है? तो ये त्रिपुरा हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि उनचा उनचासवीं समानांतर रेखा किन दो देशों के बीच सीमा रेखा निर्धारित करती है? उनचासवीं समानांतर रेखा जो है यह यूएसए और कनाडा के बीच लगती है, तो यूएसए कनाडा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मांडले जेल कहाँ स्थित है? मांडले जेल की बात करें तो मांडले जेल जो है, मांडले जेल ये म्यांमार में स्थित है। म से मांडले, म से म्यांमार, यानी मांडले जेल जो है वो म्यांमार में स्थित है। अगला प्रश्न है कि रेडक्लिफ रेखा किन दो देशों के बीच स्थित है? रेडक्लिफ की बात करें तो रेडक्लिफ जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है, तो भारत और पाकिस्तान जो कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि डुरंड किन दो देशों के बीच सीमा रेखा है? डुरंड की बात करें तो डुरंड जो है, डुरंड यह जो है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच सीमा लगती है, तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सियाचिन विवाद किन दो देशों के बीच है? सियाचिन विवाद की बात करें तो सियाचिन विवाद जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच है। अगला प्रश्न है कि भारत में बर्मा कब अलग हुआ? भारत से बर्मा कब अलग हुआ? भारत से बर्मा की बात करें जिसका अभी वर्तमान नाम म्यांमार है, यह जो है उन्नीस सौ सैंतीस में भारत से अलग हुआ था, तो उन्नीस सौ सैंतीस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि चीन के साथ किस राज्य की सीमा स्पर्श नहीं करती है? चीन के साथ जो है किस राज्य की सीमा स्पर्श नहीं करती है? स्पर्श करने की बात करें तो स्पर्श जो करती है वो हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और सिक्किम ये सभी करती है, लेकिन मिजोरम जो है वो चीन के साथ सीमा साझा नहीं करती है, तो ऑप्शन नंबर डी मिजोरम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हिडनबर्ग रेखा किन दो देशों के बीच सीमा रेखा है? हिडनबर्ग की बात करें तो हिडनबर्ग रेखा जो है वो जर्मनी और पोलैंड के बीच सीमा है, तो जर्मनी और पोलैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के किस राज्य के साथ पाकिस्तान सबसे लंबी सीमा रेखा बनाती है? भारत के साथ जो है सबसे लंबी किस राज्य से पाकिस्तान जो है सीमा रेखा लगाती है? तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर ए गुजरात हो जाएगा। गुजरात से जो है वो पाकिस्तान की सर्वाधिक सीमा लगती है। अगला प्रश्न है कि काराकानोयामा पर्वत जो है, काराकानयोमा पर्वत यह जो है किस देश में स्थित है? काराकानयोमा पर्वत की बात करें तो यह जो है म्यांमार में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा म्यांमार। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स कि भारत का कौन सा राज्य जो है बांग्लादेश के तीन ओर से सीमा घिरा हुआ है? त्रिपुरा राज्य जो है बांग्लादेश के तीन ओर से घिरा हुआ है, तो त्रिपुरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बहादुर शाह जफर को कब्र कहाँ स्थित है? बहादुर शाह जफर की कब्र की बात करें तो यह जो है बहादुर शाह जफर की कब्र यंगून में स्थित है, तो यंगून ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पंच पंजशीर घाटी कहाँ स्थित है? पंजशीर घाटी की बात करें तो पंजशीर घाटी जो है ये अफगानिस्तान में स्थित है, तो अफगानिस्तान इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड अभी तक आप लोग मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, सभी के लिए जो है ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि माइनरहीन किन दो देशों के बीच सीमा रेखा है? माइनरहीन की बात करें तो माइनरहीन जो है वो रूस और फिनलैंड के बीच सीमा रेखा है, तो रूस और फिनलैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत की सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लगती है? सबसे लंबी जो है वो बांग्लादेश के साथ लगती है और सबसे छोटी की बात करें तो सबसे छोटी जो है ये अफगानिस्तान के साथ लगती है, तो अफगानिस्तान इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मैत्री एक्सप्रेस किन के बीच चलती है? मैत्री एक्सप्रेस की बात करें तो मैत्री एक्सप्रेस जो है वो ढाका और कोलकाता के बीच चलती है, तो ढाका और कोलकाता इसका राइट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश की राजधानी ढाका है, यहाँ से जो है कोलकाता के बीच चलती है ट्रेन मैत्री एक्सप्रेस। अगला प्रश्न है कि चीन के साथ भारत के किस केंद्र शासित राज्य की सीमा लगती है? चीन के साथ जो है वो लद्दाख के लद्दाख का जो सीमा लगती है वो भारत का केंद्र शासित राज्य लद्दाख जो है इसके साथ चीन की सीमा लगती है। अगला प्रश्न है कि उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय सेना द्वारा मेघदूत ऑपरेशन कहाँ चलाया गया था? उन्नीस सौ चौरासी में भारतीय सेना के द्वारा जो है मेघदूत ऑपरेशन यह जो है सियाचिन में चलाया गया था, तो सियाचिन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि म्यांमार के साथ भारत की किस राज्य की सीमा नहीं लगती है? म्यांमार के साथ जो है लगने वाली सीमा की बात करें तो म्यांमार के साथ जो है वो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर ये सभी लगती है, लेकिन असम जो है असम की सीमा ये म्यांमार से नहीं लगती है। अगला प्रश्न है कि तीस्ता नदी जल विवाद किसके किससे संबंधित है? तीस्ता नदी जल विवाद की बात करें तो तीस्ता नदी जल विवाद जो है वो भारत और बांग्लादेश से विवादित है, तो भारत और बांग्लादेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि समझौता एक्सप्रेस किन के बीच चलती है? समझौता एक्सप्रेस की बात करें तो समझौता एक्सप्रेस जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच चलती है। अगला प्रश्न है कि बांग्लादेश के साथ कौन सी भारतीय राज्य सबसे लंबी सीमा बनाती है? सबसे लंबी सीमा की बात करें तो बांग्लादेश के साथ जो है वो पश्चिम बंगाल की लगती है। अगला प्रश्न है कि भारत में कुल कितने केंद्र शासित राज्य हैं? भारत में कुल टोटल जो है केंद्र शासित राज्य वो आठ हैं और अट्ठाईस जो है वो राज्य हैं। अगला प्रश्न है कि मैकमोहन रेखा जो है वो किन दो देशों के बीच लगती है? मैकमोहन रेखा जो है वो भारत और चीन के बीच लगती है, जो कि ऑप्शन नंबर सी भारत और चीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? ब्रह्मांड के अध्ययन की बात करें तो ब्रह्मांड का जो अध्ययन है वो कॉस्मोलॉजी कहलाता है, तो ऑप्शन नंबर ए कॉस्मोलॉजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बिग बैंग थ्योरी का सिद्धांत प्रतिपादन किसने किया?
बिग बैंग थ्योरी सिद्धांत का प्रतिपादन की बात करें तो यह जो है वो जॉर्ज लेमन तेरे के द्वारा किया गया था, तो जॉर्ज लेमन तेरे इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सबसे बड़ा तारामंडल कौन है? सबसे बड़ा तारामंडल की बात करें तो सेंटॉयर्स जो है वो सबसे बड़ा तारामंडल है। अगला प्रश्न है कि किस ग्रह के पास कोई उपग्रह नहीं है? कोई उपग्रह नहीं नहीं वाला ग्रह की बात करें तो जो बिना उपग्रह का ग्रह है वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी बुध और शुक्र, ये दोनों के पास जो है कोई भी उपग्रह नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बुध और शुक्र। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच कि sea of tranquillity, sea of tranquillity कहाँ स्थित है? सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी की बात करें तो यह जो है वो चंद्रमा पर स्थित है, चंद्रमा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि ब्रह्मांड में विस्फोटी तारा कौन क्या कहलाता है? ब्रह्मांड की विस्फोटी तारा की बात करें तो विस्फोटी तारा जो है वो अभिनव तारा कहलाता है, तो अभिनव इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इनके बीच जो है औसत दूरी खगोलीय एकक कहा जाता है। खगोलीय एकक की बात करें तो खगोलीय एकक जो है वो पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि प्रकाश वर्ष का मात्रक है। प्रकाश वर्ष मात्रक की बात करें तो यह जो है दूरी का मात्रक है, जो कि प्रकाश वर्ष से दूरी को इंडिकेट किया जाता है। अगला प्रश्न है कि सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत की बात करें तो सूर्य की ऊर्जा का मुख्य स्रोत जो है वो नाभिकीय संलयन है, तो नाभिकीय संलयन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी क्या कहलाती है? एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी की बात करें तो यह जो है वो प्रकाश वर्ष कहलाती है। अगला प्रश्न है कि गॉड पार्टिकल कहलाता है। गॉड पार्टिकल की बात करें तो गॉड पार्टिकल जो है वो हिग्स बोसान कहलाता है, हिग्स बोसान जो कि गॉड पार्टिकल कहलाता है। अगला प्रश्न है कि सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर आने में कितना लगता है, समय लगता है? सूर्य का प्रकाश जो है पृथ्वी तक आने में टोटल जो है वो आठ मिनट अठारह सेकंड के आसपास लगता है, तो एट पॉइंट थ्री मिनट इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहीं कहीं पे जो है पंद्रह से बीस के बीच देता है। अगला प्रश्न है कि गैनीमेडा जो है, गैनीमेड किस आ, किसका उपग्रह है? गैनीमेड की बात करें तो गैनीमेड जो है ये बृहस्पति का उपग्रह है, तो बृहस्पति इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एक पार्सेक बराबर होता है। एक पार्सेक की बात करें तो एक पार्सेक बराबर जो है वो एक पार्सेक बराबर 3.26 प्रकाश वर्ष होता है, यानी 3.26 प्रकाश वर्ष इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी 3.26 प्रकाश वर्ष। अगला प्रश्न है कि सबसे बड़ा क्षुद्रग्रह कौन है? सबसे बड़ा क्षुद्रग्रह की बात करें तो सबसे बड़ा क्षुद्रग्रह जो है वो सेरेस है। सेरेस जो है वो सबसे बड़ा क्षुद्रग्रह है। अगला प्रश्न है कि टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? टाइटन की बात करें तो टाइटन जो है टाइटन जो है यह शनि का एक उप, बड़ा उपग्रह है, तो शनि इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सूर्य की सतह का तापमान कितना होता है। सूर्य की सतह का तापमान की बात करें तो सूर्य की सतह का जो तापमान है वो टोटल जो है 6000 सेल्सियस होता है, तो 6000 सेल्सियस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 18 कि अपनी अक्ष पर सबसे तेजी गति से परिक्रमण परिभ्रमण करने वाला ग्रह कौन है। अपनी अक्ष पर सबसे तेजी से परिभ्रमण करने वाला ग्रह की बात करें तो यह जो है वो बृहस्पति है, तो बृहस्पति इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है। सबसे चमकीला ग्रह की बात करें तो शुक्र जो है वो सबसे चमकीला ग्रह है। अगला प्रश्न है कि एक वर्ष एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है। एक प्रकाश वर्ष बराबर की बात करें तो एक प्रकाश वर्ष में जो है वो नाइन पॉइंट टू वन गुने ten to power twelve metre होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी नौ दशमलव दो एक गुने दस पर पावर बारह मीटर। अगला प्रश्न है कि प्रकाश सॉरी आकाश किसके कारण नीला दिखाई देता है। आकाश की बात करें तो आकाश जो है वो प्रकीर्णन के कारण नीला दिखाई पड़ता है। अगला प्रश्न है कि क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच स्थित है। क्षुद्र ग्रह की बात करें तो क्षुद्र ग्रह जो है वो मंगल और बृहस्पति के बीच स्थित है। अगला प्रश्न है अगला प्रश्न है कि ब्रह्मांड का मौलिक कण है। ब्रह्मांड का मौलिक कण की बात करें तो ब्रह्मांड का मौलिक कण जो है वो ही हिग्स बोसान है। हिग्स बोसान इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि चंद्रमा किस ग्रह का एकमात्र उपग्रह है। चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा जो है वो पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है, तो ऑप्शन नंबर बी पृथ्वी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भोर या फिर सांझ का तारा किस ग्रह को कहते हैं। भोर या फिर सांझ का तारा की बात करें तो यह जो है शुक्र को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि भूस्थित उपग्रह कितनी ऊंचाई पर स्थापित की जाती है। भू स्थिर उपग्रह की बात करें तो यह जो है टोटल जो है वो छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर जो है स्थापित की जाती है। अगला प्रश्न है कि प्लूटो है। प्लूटो की बात करें तो प्लूटो जो है एक बौना ग्रह है। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी के सबसे निकट तारे के प्रकाश को पृथ्वी की पृथ्वी तक पहुंचने में जो है कितना समय लगता है। पृथ्वी के सबसे निकट तारे के प्रकाश जो है वो पृथ्वी तक पहुंचने में टोटल 4.2 वर्ष लगता है, यानी 4.2 वर्ष ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि जीवाश्म ग्रह के नाम से किसे जाना जाता है। जीवाश्म ग्रह के नाम से जो है जीवाश्म ग्रह के नाम से यह जो है चंद्रमा को जाना जाता है। चंद्रमा को जो है जीवाश्म ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि सबसे कम समय में सूर्य की परिक्रमा करता है। सबसे कम समय में जो है वो सूर्य की परिक्रमा बुध करता है, तो ऑप्शन नंबर डी बुध इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सूर्य का दीप्तिमान सतह क्या कहलाता है। सूर्य का दीप्तिमान सतह जो है यह जो है सतह वो प्रकाश मंडल कहलाता है, तो प्रकाश मंडल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी की बहन कहलाता है। पृथ्वी की बहन की बात करें तो पृथ्वी का बहन जो है वो शुक्र को कहा जाता है। पृथ्वी का बहन या फिर कुछ भी पूछ ले कि पृथ्वी का पृथ्वी पृथ्वी, सांझ का तारा, भोर का तारा, ये सभी जो है वो शुक्र ग्रह को कहा जाता है। अगला प्रश्न है कि सूर्य के, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? सूर्य से पृथ्वी के बीच की दूरी की बात करें तो एक सौ उनचास पॉइंट सिक्स मिलियन किलोमीटर है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ उनचास पॉइंट सिक्स मिलियन किलोमीटर। अगला प्रश्न है कि सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह कौन सा है? सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह जो कि शनि है। अगला प्रश्न है कि आकाश गंगा की आकृति कैसी होती है? आकाश गंगा की आकृति की बात करें तो आकाश गंगा की आकृति जो है वो सर्पिलाकार होता है। तो ऑप्शन नंबर ए सर्पिलाकार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? सबसे गर्म ग्रह की बात करें तो सबसे गर्म ग्रह जो है वो शुक्र है। अगला प्रश्न है कि ग्रहों के गति के नियम का प्रतिपादन कौन किए थे? ग्रहों के नियम के प्रतिपादन की बात करें तो यह जो है वो जोहान्स केपलर के द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है कि हमारा सौरमंडल या फिर सूर्य जिस आकाशगंगा में स्थित है उसे किस नाम से जाना जाता है? यह जो है दूध मेखला के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा दूध मेखला। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी के सबसे निकट स्थित ग्रह कौन है? पृथ्वी के निकट सबसे स्थित ग्रह, निकट स्थित ग्रह जो कि शुक्र है। अगला प्रश्न है कि चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है। चंद्रमा का प्रकाश जो है पृथ्वी तक पहुंचने में टोटल समय जो है 1.3 सेकेंड होता है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न कहता है कि तारामंडलों की कुल संख्या कितनी है? तारामंडलों की कुल संख्या की बात करें तो टोटल जो है 85 है। 85, सॉरी यहाँ पे 85 नहीं होगा, 89 जो है तारामंडलों की टोटल संख्या है। तो ऑप्शन नंबर से 89 हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि धूमकेतु कितने वर्षों के अंतराल पर दिखाई देता है? धूमकेतु की बात करें, धूमकेतु जो है वो छिहत्तर वर्षों के बाद दिखाई पड़ता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा छिहत्तर वर्ष। अगला प्रश्न है कि सूर्य का मुख्य संघटक है। सूर्य का मुख्य संघटक की बात करें तो सूर्य का जो मुख्य संघटक है वो हाइड्रोजन और हीलियम, ये दोनों गैस का जो है मिश्रण है। तो ऑप्शन नंबर सी ए बी दोनों हो जाएगा इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है कि तारे का रंग किसका सूचक है? तारे की रंग की बात करें तो तारे का रंग जो है वो ताप का सूचक है, ताप इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा जो कि सूर्य है, तो सूर्य ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड आज के इस वीडियो में इतना ही प्रश्न, जो कि लगभग 125 प्रश्न थे। आपको वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल से जुड़ जाइए और अपने दोस्तों के साथ भी अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। चलिए फ्रेंड अगले वीडियो में हम लोग आगे के प्रश्न को देखेंगे। आज के लिए इतना ही, जय हिंद।